एक बीकर होता है उसको Calorimeter बोलते हैं, ठीक है। एक, एक छोटा सा एक बीकर होता है। Calorimeter क्या होता है पता है? एक बीकर होता है जो ना हीट सराउंडिंग में नहीं भेजता। क्या बोला मैंने? एक बीकर है जो हीट सराउंडिंग में नहीं भेजता, सिंपल। तो वो बीकर सपोज हीट सराउंडिंग में नहीं भेजेगा, हाँ थर्मास टाइप का चीज, बिल्कुल थर्मास टाइप का चीज, तो वो एकदम आइसोलेटेड रहता है, मतलब वो सराउंडिंग में नहीं भेजेगा, वो कॉपर वेपर का बना रहता है, उसमें वुडन स्टिक वो सब कुछ होता है, ठीक है, डाला होता है। वो एनसीईआरटी से आप पढ़ सकते हो अच्छे थ्योरी। अभी अपने को क्वेश्चन से लेना देना है, क्वेश्चन कैसे क्रैक करते हैं। यहाँ पे सब लोग देखो, ये अपना वो बीकर है, ठीक है, सब लोग सुनो यहाँ पे, ये बीकर है, इसको हम लोग बोलेंगे Calorimeter, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे Calorimeter. अब इस Calorimeter के अंदर क्या है ना, मैंने वाटर डाला हुआ है, ठीक है। चलो एक काम करते हैं, वाटर मतलब कुछ लिक्विड डाला हुआ है, एट प्रेजेंट कुछ लिक्विड डाला है, ठीक है गाइस, ये कुछ लिक्विड डाला है, सब लोग सुनो यहाँ पे, एक लिक्विड डाला है। पहले क्या होगा मुझे बताओ, पहले Calorimeter और लिक्विड एक दूसरे को क्या करेगा, एक दूसरे के ऊपर क्या करेगा, कुछ सपोज वाटर का टेम्परेचर ज्यादा होगा, Calorimeter का टेम्परेचर कम होगा, तो एक दूसरे के ऊपर हीट लॉस हीट गेन होगा, दोनों का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, दोनों का टेम्परेचर क्या हो जाएगा गाइस, सेम हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। चलो एक काम करते हैं, अब मैं इस क्या ए जो ये जो है ना उसको ए बोलता हूं, जनरली कॉपर का बना रहता है तो कॉपर मतलब ए, ठीक है, अपन कॉपर नहीं अभी कुछ ए ही लेते हैं, अभी कॉपर नहीं, ए, क्योंकि क्वेश्चन कंसेप्ट को समझना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है, बाद में बड़े बड़े यूज वैल्यूज यूज करेंगे। तो ये ए है, ये लिक्विड को बी लेता हूं मैं, ठीक है, जनरली वाटर होता है, ठीक है, या कुछ भी हो सकता है, अभी के लिए तो मैं बी लेता हूं। और दोनों का टेम्परेचर, अब दोनों इक्विलिब्रियम में है, मतलब स्टार्टिंग में दिया हुआ है, कंडीशन दी हुई है कि दोनों इक्विलिब्रियम में है और दोनों का टेम्परेचर, ठीक है। अब मैं यहां पे लिखता हूं मास ऑफ ए दिया हुआ है लेट्स से 100 केजी, मास ऑफ बी दिया हुआ है यहां पे 50 केजी, ठीक है। Specific heat capacity of A दिया है लेट्स से 100 जूल पर केजी पर केल्विन, specific heat capacity of B दिया हुआ है सपोज 200 जूल पर केजी पर केल्विन, ठीक है। दोनों का इनिशियल टेम्परेचर है, इसका भी टेम्परेचर है, इनिशियल टेम्परेचर ऑफ ए दिया है, इनिशियल टेम्परेचर ऑफ ए दिया है लेट्स से 20 डिग्री, इनिशियल टेम्परेचर ऑफ बी दिया है लेट्स से 20 डिग्री, दोनों का टेम्परेचर 20 20 है। अब इसके अंदर डाल दिया मैंने क्या, एक ये वाला चीज, एक मेटल डाल दिया गाइस, एक मेटल डाल दिया जिसका जो सी है, जिसका मैं मास देता हूं, इसका मास ऑफ सी है यहां पे कुछ ले लेते, कितना लेते हैं, चलो 80, इसको लेते 200 केजी, चलो 200 केजी लेते हैं। Specific heat capacity of C लेते हैं हम लोग कुछ अराउंड 500, ठीक है, 500 जूल पर केजी पर केल्विन ले लेते हैं। और initial temperature, initial temperature of C लेते हैं कुछ 80 डिग्री। अब मुझे एक बात बताओ, इस केस में क्या होने वाला है बताओ, इस केस में कौन किसको हीट देगा, कौन किसको हीट देगा?
अब यहाँ पे तीन चीजें आ गई गाइस, तीन चीजें आ गई, तीन चीजें आ गई। जिसका टेम्परेचर ज्यादा है, देखो फाइनली क्या होगा, फाइनली क्या होगा, ए बी एंड सी तीनों का टेम्परेचर क्या होने वाला है guys, A B and C तीनों का टेम्परेचर क्या होने वाला है, सेम, तीनों का टेम्परेचर सेम होने वाला है। तो मुझे बताओ जब तीनों का टेम्परेचर सेम होगा, that final, find that final temperature, फटाफट निकालो, चलो फाइंड दैट फाइनल टेम्परेचर। एक वापस बेसिक वाला क्वेश्चन है, बताओ क्या होगा, फाइंड दैट फाइनल टेम्परेचर। मैं आपका थॉट प्रोसेस बना रहा हूँ हीट कैलोरीमेट्री का, एक बार ये थॉट प्रोसेस बन गया क्वेश्चन फटाफट हो जाएंगे आपके, ठीक है। सिर्फ वैल्यू सी वी की वैल्यू अलग अलग होंगी, बस सी टेम्परेचर मास की वैल्यू अलग अलग होंगी, कंसेप्ट सेम रहेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे आ, कुछ चीजें बताना, पहले तो मुझे बताओ एक सिंपल, यहाँ पे हीट गेन कौन करेगा? सुनो, हीट गेन करेगा, मैं यहां पे लिख देता हूं, यहां पे देखो हीट लॉस बाय कौन C is equal to heat gain, ठीक है, सॉरी हीट कौन गेन करने वाला है भाई, हीट गेन अपना करेगा ए, हीट गेन करेगा प्लस हीट गेन और कौन करेगा, बी भी करेगा, ठीक है। तो अपन डायरेक्टली ऐसा कर सकते हैं, डेल्टा क्यू सी जो हीट इसने दी वो हीट किसने ली, ए ने ली प्लस बी ने ली, ठीक है। अब ऐसे और दो तीन चीजें होंगी, सी ने ली, डी ने ली, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। दो दो चीज भी हीट लॉस कर सकते हैं, दो दो चीजें हीट लूज कर सकते हैं, दो चीज हीट गेन कर सकते हैं, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे हीट, अब यहाँ पे, यहाँ पे सिंपल सी बात है, एम सी डेल्टा टी, ठीक है। अब डेल्टा टी इसका होगा सी का, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे एम ए एस ए मतलब specific heat capacity of A delta T A plus M B S B delta T B. समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत है इसमें? इतना तो एकदम सिंपल सा था। फिर उसके बाद यहाँ पे वैल्यूज डालते रहो गाइस, वैल्यूज डाल के इसमें क्वेश्चन कैलकुलेशन ही करने होते, 200, ठीक है, इंटू 500 इंटू, अब यहाँ पे हीट लूज हुआ, लूज हुआ है तो फाइनल टेम्परेचर सबका टी हुआ। देखो फाइनल टेम्परेचर इज टी, इसका भी फाइनल टेम्परेचर दोनों का बढ़ के कितना हुआ, इसका भी टी हो गया, इसका भी टी हो गया फाइनल टेम्परेचर। तो यहाँ पे जो आ, ये आएगा रिलेशन आएगा वो आएगा eighty minus T equal to, अब मैं यहां पे लिखता हूं, ठीक है, mass of A, mass of A कितना है, 100 into hundred into delta T, delta T कितना होगा, अब टी माइनस ट्वेंटी ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट था लिखना, टी माइनस ट्वेंटी प्लस, ठीक है, कलर में लिखता हूं, चाहिए दूसरे कलर में, mass of B which is 50, S of B which is 200 into delta B which is T minus twenty. समझ में आ रहा है गाइस, समझ में आ रहा है? पूरा का पूरा चीज कैलकुलेट करोगे, इस इक्वेशन को कैलकुलेट करोगे, टी की वैल्यू कितनी आएगी, सबकी कितनी आई, ठीक, 70।
तो जो फाइनल टेम्परेचर है वो 70 डिग्री सेल्सियस है। समझ में आ रहा है तुमको अभी क्वेश्चन समझ में आया कैसे करना है गाइस? गाइस समझ में आया? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब मैंने कुछ एग्जांपल्स, बेसिक एग्जांपल्स, जैसे एग्जांपल 4 था, ये बेसिक एग्जांपल्स आपको यहाँ पे करवाए Specific heat capacity के लिए, ठीक है। ध्यान, ध्यान, ध्यान में रखना, यहाँ पे कहीं पे भी there is no, there is no phase change, phase change यहाँ पे देखो, यहाँ पे गाइस इन सारे क्वेश्चंस में अब तक हमने देखा Phase चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। So there, there is no change in phase. अब सिंपल सी बात है गाइस, यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी मैंने एक और चीज बनाई है। अब यहाँ पे हम लोग यूज, अ, डिस्कस करेंगे Latent heat. क्या डिस्कस करेंगे? Latent heat, ठीक है। अब Latent heat का सिंबल L होता है, ठीक है, L होता है। और ये कब यूज होता है? ये चीज होता है use when there is a phase change, phase में चेंज हो, Phase चेंज, ठीक है। अब देखो सिंपल सी बात है, जैसे मैंने आपको बोला वाटर में एंड आइस में दोनों जगह पे Phase चेंज कब होगा, Phase चेंज होगा कब, कौन से टाइम पे Phase चेंज होने वाला है? वाटर का टेम्परेचर कितना होगा? 100 डिग्री। तो देखो ना यहाँ पे, देखो यहाँ पे एकदम बॉइल्ड वाटर है, देखो एकदम बॉइल्ड वाटर है, एकदम बॉइलिंग वाटर है, इसका टेम्परेचर 100 डिग्री दिया हुआ है, इसका भी टेम्परेचर 100 डिग्री दिया हुआ है। अब मुझे बताओ, इसको मैंने हीट दिया, सब लोग सुनो यहाँ पे, सब लोग सुनो, सुनो यहाँ पे, सब लोग सुनो। अब इसको मैंने हीट दिया, नीचे से हीट देना चालू किया, दोनों स्टीम में, मैंने बोला दोनों को स्टीम में कन्वर्ट करना है, कंप्लीट स्टीम में मुझे कन्वर्ट करना है, मतलब वाटर को भी स्टीम में कन्वर्ट करना है, इसको भी स्टीम में कन्वर्ट करना है। मुझे तो case number 1, case number 2, किसमें ज्यादा हीट लगेगी? Case number 1 and case number 2, who will need more heat? इसका case number 2 because it has more mass, simple, it has more mass, तो हीट यहाँ पे ज्यादा लगेगी। अब मुझे बताओ, when there is a phase change, temperature remains what? Temperature remains constant. भाई बोला था ना मैंने, टेम्परेचर बदलता नहीं है, टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पे there is no phase, there is no change in temperature, delta T zero होता है, ध्यान में रखना। Phase चेंज में हमेशा, हमेशा Phase चेंज में there is no change in temperature, delta T is equal to 0। तो ध्यान में रखना, heat is only proportional to mass. Now the proportionality constant, guys, the proportionality constant इस केस में इट इज कॉल्ड, डायरेक्टली लिख दो क्योंकि यहाँ पे डेल्टा टी का टर्म ही नहीं है गाइस, डेल्टा टी का टर्म ही नहीं है, तो इसको क्या बोलेंगे, एम इंटू क्या बोलेंगे। अब ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है उसको हम लोग बोलेंगे L और इसको हम लोग बोलेंगे Latent heat, Latent heat. अब इस केस में देखो ये वेपराइज हो रहा है ना, इसको बोलते हैं हम लोग latent heat of what, vaporisation. तो यहाँ पे एक ना वर्ड आएगा, आप लोग लिखो, आपको स्पेलिंग पता है वेपराइजेशन का, ठीक है। Lv, Lv का मतलब क्या होता है, वो ब्रांड वाला Lv नहीं, latent heat of vaporisation guys, latent heat of vaporisation, ठीक है। अब मुझे बताओ आइस के केस में आइस अपना Phase चेंज कब करेगा, आइस अपना Phase चेंज कब करेगा, आइस जो है अपना Phase चेंज कब करने वाला है, जीरो डिग्री पे। तो यहाँ पे दिखा ना जीरो डिग्री, दोनों जीरो डिग्री दिए, देखो जीरो डिग्री। अब मुझे बताओ, अब मैंने हीट दिया, पूरा का पूरा आइस किसमें कन्वर्ट होगा? पूरा का पूरा आइस किसमें कन्वर्ट होगा गाइस? जब मैंने हीट देना चालू किया, पूरा का पूरा आइस किसमें कन्वर्ट होगा? वाटर में कन्वर्ट होगा, पूरा का पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट होगा। सिंपल सी बात है, किसमें ज्यादा एनर्जी लगेगी? ध्यान में रखना, पूरा का पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट होगा, लेकिन वाटर का टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, वो जीरो ही रहेगा, जीरो ही रहेगा। कितना, मतलब मुझे बताओ किसमें, इसमें भी क्या होगा? इसमें भी heat is again proportional to mass, there is no change in temperature, again in this case there is no change in temperature इसमें भी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, delta Q again it is proportional to क्या, मास इनटू Latent heat. और यहाँ पे इसको हम लोग बोलते हैं Latent heat ऑफ क्या बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एफ। एफ का मतलब क्या होता है, fusion, latent heat of fusion. समझ में आ रहा है? फॉर्मूला एक ही है, Latent heat का मतलब जब Phase चेंज होता है एक ही formula, delta Q is equal to क्या होता है, mass into latent heat L. Either it is vaporisation नहीं तो फ्यूजन। फ्यूजन कब यूज होगा? When ice, ice is changing into water, ठीक है। वेपराइजेशन कब यूज होगा? When water is changing into steam. चलो पहले तो मुझे बताओ, एग्जांपल वन देता हूं मैं आपको। आ, आइस है, ठीक है, आइस का टेम्परेचर दिया है let's say minus fifty degree Celsius. मुझे इस आइस को ना गाइस, मुझे इस आइस को पूरा का पूरा वाटर में कन्वर्ट करना है। किसमें कन्वर्ट करना है? नहीं, वाटर नहीं, स्टीम में कन्वर्ट करना है। I want to convert this ice into steam, completely in steam. इस आइस को मुझे कंप्लीटली स्टीम में कन्वर्ट करना है। आइस का मास दिया है, द मास ऑफ आइस भी दिया हुआ है, लेट्स से टेन केजी का है, ठीक है, और माइनस फिफ्टी डिग्री का इसका टेम्परेचर है एट प्रेजेंट। उसको पूरा का पूरा I want to convert this ice into steam, steam में कन्वर्ट करना है। How much energy I will need, कितनी एनर्जी मुझे लगेगी गाइस, कितनी एनर्जी मुझे लगेगी। एक काम करो सब लोग सुनो, एस की वैल्यू सुनो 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 सब लोग, एक्चुअल में एस की वैल्यूज पता है कितनी होती है? 4200, 2100, ये सब एस की वैल्यूज होती है इनकी। आइस का अलग होता है, वाटर का अलग होता है, फिर उसका steam latent heat of vaporisation में 336 into ten to the power 3 वगैरह होता है। लेकिन अब मैं वो एनर्जी, वो सब मैं वैल्यूज यूज नहीं करूंगा क्योंकि मुझे कंसेप्ट देखना है। एक्चुअल में आपको एग्जाम में, जेई NEET में आपको वो वैल्यूज यूज करनी पड़ेगी गाइज, आपको वैल्यूज यूज करनी पड़ेगी। अभी मैं जो वैल्यूज दे रहा हूं ये चीज इस, इस क्वेश्चन को समझने के लिए, क्योंकि मुझे कैलकुलेशन के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देना है, मुझे आपको ये दिखाना है कि किस तरीके से करते हैं, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, specific heat of, uh, S of ice देता हूं मैं, एस ऑफ आइस देता हूं मैं लेट्स से 100, ठीक है, कुछ भी एक इन जनरल वैल्यू दे रहा हूं मैं, ठीक है, जूल पर केजी पर केल्विन। हाँ, एस ऑफ वाटर दे रहा हूं मैं 200, ठीक है। मैं वापस बता रहा हूं, ये कोई वैल्यूज एक्चुअल वैल्यूज नहीं है, ये चीज इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दे रहा हूं, ठीक है। Latent heat of fusion मैं देता हूं ten thousand joule per KG, and latent heat of vaporisation देता हूं मैं ट्वेंटी थाउजेंड जूल पर केजी। अब मुझे बताओ यहां पे कितना हीट लगने वाला है, टोटल एनर्जी कितना लगेगा to convert this ice in completely into what, steam, steam at hundred degree. I want to convert this ice into steam. इस आइस को मुझे स्टीम बनाना है, how much energy I will need, ठीक है। टोटल डेल्टा क्यू कितना होगा steam at hundred degree, ice at minus fifty degree है। स्टेप वन, स्टेप वन क्या होगा, पहले क्या बनेगा, पहले आइस माइनस फिफ्टी डिग्री से जाएगा, आइस कितना, पहले माइनस फिफ्टी डिग्री से जाएगा आइस जीरो डिग्री तक, ठीक है, माइनस फिफ्टी से जीरो डिग्री जाएगा, सिंपल सी बात है, याद करो जरा, माइनस फिफ्टी टू जीरो जाएगा तो डेल्टा क्यू कितना लगेगा, एम, एम कितना है टेन, सी ऑफ आइस, एस मतलब S of ice hundred into delta T कितना है वो फिफ्टी, ठीक है, इतना एनर्जी लगेगा delta Q one. Step two क्या हुआ, स्टेप टू बताओ क्या होगा, आइस किसमें कन्वर्ट होगा, आइस जीरो डिग्री पे से वाटर जीरो डिग्री, कौन सा फॉर्मूला यहां पे लगेगा, इसमें एम एस डेल्टा टी लगा ना, यहाँ पे एम एस डेल्टा टी लगा, यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा, डेल्टा क्यू टू कितना होगा, एम एल, भाई एम एल फॉर्मूला लगेगा फ्यूजन, तो मास कितना है वापस टेन के जी। अब यहाँ पे देखो पहले आइस जीरो डिग्री से वाटर जीरो डिग्री जाएगा, तो टेन इंटू कितना, फ्यूजन इज टेन थाउजेंड, ठीक है, इतना लगेगा। स्टेप थ्री कितना होगा, स्टेप थ्री कितना होगा, वापस वाटर जीरो डिग्री, तो water zero degree to water hundred degree, ठीक है, वापस डेल्टा क्यू थ्री कितना होगा यहाँ पे, एम एस डेल्टा टी, तो मैं एम मतलब मास ऑफ वाटर कितना है हंड्रेड है, सब लोग यहाँ पे देखो mass of water is, sorry mass of water is ten, तो टेन, ठीक है, एस ऑफ वाटर कितना है, S of water is two hundred into delta T which is hundred, तो यहाँ पे कितना लगा, जितना भी लगा, ठीक है। और finally delta Q four, step four, ठीक है, अलग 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 मैंने निकालते जाए गया, water at hundred degree to steam at hundred degree, तो स्टीम एट हंड्रेड डिग्री। अब स्टीम एट हंड्रेड डिग्री के लिए डेल्टा क्यू फोर कितना होगा, वापस M into latent heat of vaporisation, तो एम इंटू एल, एम कितना है टेन, लेटेंट वेपोराइजेशन कितना है ट्वेंटी थाउजेंड। समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत है क्या इसमें, बताओ मुझे।
अब ये टोटल जो हीट आई, मतलब मेरे को टोटल हीट जो चाहिए वो कितनी होगी, कितनी होगी टोटल हीट? अब ये आप निकाल दो यार, delta Q one plus delta Q two plus delta Q three plus delta Q four, ये निकाल दो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये टोटल मेरी हीट लगी। ध्यान में रखना ये एक्चुअल आंसर नहीं है, एक्चुअल में इतना नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि मैंने specific heat and latent heat की वैल्यूज गलत ली है यहाँ पे। गलत मतलब क्वेश्चंस को इजी बनाने के लिए, मतलब आपका कंसेप्ट इजी बनाने के लिए। ये तो 2100, 4200 रटनी कुछ नहीं है, सब पेपर में दिया जाएगा, सब आपको पेपर में दिया जाएगा, कोई भी वैल्यूज रटना नहीं है आपको, कोई भी स्पेसिफिक हीट किसी का भी आपको मटेरियल का दिया जाएगा पेपर में, रटना नहीं है। इधर मैंने अपना माना है, ठीक है।